हեռpi and welcome to my youtube channel and आज हम एश्रा मसाला बनाने वाले हैं जो हम अपने सारे सब्जियों में डालते हैं तो बीना देर किये चलिए मसाला बनाते हैं मसाला बनाने के लिए मैंने 100 गराम जीरा ले लिये हैं इसको मिक्सी जार में डाल दिये हैं और 50 ग्राम मैंने मरिच ली हैं इसको भी मिक्सी जार में डाल दे रहे हैं और मैंने 40 ग्राम गरम मसाला मार्केट से मांगे आई हूं उसको भी मैंने मिक्सी जार में डाल दे रहे हूं और यह तीनों को मिक्स करके मैंने धक्कन लगा दे रहे हूं अब मैं मिक्सी अन कर रहे ह और चलिए इसको एक मिनट के लिए पीस कर दिखाती हूँ मेरा एक मिनट हो चुका है चलिए इसको खोल कर देख लेते हैं कि मेरा मसाला पिसाया है कि नहीं इसको चम्मा से चला कर देख लेगा है अभी दरदरा से मसाला है फिर इसको मैं ढख दूँगी अड़क कर फिर में चलाते हुए फिसुंगी एक मिनट के लिए फिस के फिर में आपको दिखाती हूँ कि मेरा मसाला फिसा हुआ है कि नहीं मेरा मसाला पिस चुका है, फिर आपको दिखा रही हूँ बहुत सौफ्ट और बहुत मुलाईम से मसाले थोड़ा सा भी दनडार नहीं है, एक दम सौफ्ट पिस चुका है मसाला बहुत बेश्ट हुआ है, सारी सब जीए में डालती हूँ फिर भी यतिना ना इससे स्वाद और बेश्ट अधिक बढ़ जाता है घर की मसाले से